नमस, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल न्यू एकेडमी में। आशा करते हैं सभी मित्र अच्छे होंगे। मित्र, जैसे पिछले वीडियो में हमने जो है संविधान सभा के बारे में चर्चा किया था, जैसे उसमें हमने ये चर्चा किया था संविधान की बैठक, प्रमुख समितियाँ जो तेरह थी, सीटों से संबंधित जो कन्फ्यूजन होता था उसको हमने जो है दूर करने का प्रयास किया था। तो मित्र, आज हम संविधान सभा को के आगे पढ़ेंगे संविधान की विशेषताएँ के बारे में। इस टॉपिक को पढ़ना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इस टॉपिक को जो है अगर आप अच्छे से समझ लेते हैं फिर फिर जब आगे पढ़ेंगे तो समझने में आसानी हो, होती है। तो उसको समझने के लिए तो हमें जो है संविधान की विशेषताओं को बारे में पढ़ना ज़रूरी है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। तो हम पढ़ेंगे जैसे कि विशेषताएं में आएगा, पहला विशेषता ये है कि जो है सबसे लंबा लिखित संविधान है। तो तो कहा जाता है सबसे लंबा जो है लिखित संविधान है। सबसे लंबा इसलिए कहा जाता है क्योंकि विश्व में सबसे, विश्व के संविधानों में सबसे बड़ा यही है। तो विश्व में जैसे कि दो दो तरीके से संविधान है, जैसे एक लिखित होता है, एक अलिखित है। दो तरीके से संविधान है, एक कौन लिखित होता है, एक अलिखित होता है। लिखित में जैसे कह सकते हैं अमेरिका का है, भारत का है, ऐसे कुछ ऐसे देशों में जो है लिखित है। अलिखित कह सकते हैं जैसे ब्रिटेन का संविधान जो है अलिखित है। आपको पता है जब संविधान बना था तो उसमें जो है बाईस भाग थे और तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे और जो है आठ अनुसूचियाँ थी। तो बाद में जो है अनुसूचियाँ आठ के उसमें चार जोड़ा गया, हो गया टोटल बारह हो गया। और जिसे एक अनुच्छेद में भी कहा जाता है कि जैसे कि का खा अगर जोड़ते हैं तो चार सौ पचास के अराउंड जो होता है अनुच्छेद हो जाते हैं। और इसके बाद जैसे कि भाग बाईस है। इसके बाद हम आते हैं आंतरिक एवं जो है आंतरिक एवं बाह्य स्रोत। आंतरिक एवं बाह्य स्रोत का मतलब ये है जैसे कि आंतरिक में जो है हम आंतरिक में हम कह सकते हैं जैसे कि कह सकते हैं कि जैसे भारत शासन अधिनियम जो है तो जैसे कि आंतरिक में आएगा। जैसे कि यहाँ कहा जाता है कि दो सौ धाराएँ जो हैं भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस से लिया गया है। तो अब बाह्य में हम समझेंगे इसको, जैसे कि बाह्य स्रोत में है कि कुछ जैसे कि ब्रिटेन से लिया गया है, कुछ अमेरिका से लिया गया है, हमें कुछ कनाडा से ला के जोड़ा गया है हमारे संविधान में, तो इसको आंतरिक और बाह्य में रखते हैं। इसके बाद आते हैं एकल नागरिकता। एकल नागरिकता जैसे कह सकते हैं कि भारत की नागरिकता कैसी है, एकल है। तो इस तरीके से इसको हम देख लेते हैं।
एकल है, इस तरीके से इसको हम देखते हैं, एकल नागरिकता है। और और दोहरी नागरिकता कह सकते हैं कि अमेरिका की दोहरी नागरिकता है, इसको इसको हम इस तरीके से देख लेते हैं। इसके बाद आते हैं जो है नम्रता और अनम्रता का मिश्रण है। नम्रता और अनम्रता का मतलब ये हुआ जैसे कि जैसे कि कठोर और लचीला, हम समझ सकते हैं कठोर और लचीला है। कठोर का मतलब ये है कोई भी विधेयक होता है आसानी से पास हो हो, हो जाता है, जैसे लोकसभा से हो जाता है धन विधेयक तो उसको जो है नम्रता में रख देते हैं। और कठोर में रख देते हैं कि जैसे कोई विधेयक जो होता है लोकसभा राज्यसभा दोनों के से पास होता है तो उसको कठोर में रख देते हैं। और इसके बाद आते हैं जो है हम आते हैं स्वर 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 इसमें आते हैं कि सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, इसमें आते हैं सार्वभौमिक मताधिकार में आते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे कि हम इसको कह सकते हैं कि सब सभी को समान मत देने का अधिकार प्राप्त है। जैसे कोई गरीब हो या अमीर हो, सबको अधिकार है मत देने का, चाहे वो लिंग वचन से कोई भेदभाव नहीं कर सकते हैं। प्रारंभ में जैसे कि कहा जाता है कि 21 वर्ष का अगर हैं आप तो मत दे सकते थे, लेकिन बाद में इकसठवां संविधान संशोधन करके 18 वर्ष कर दिया गया। तो इसको देखेंगे। इसके बाद आते हैं हम देख, देखते हैं जैसे पंथ पंथ निरपेक्ष में आते हैं। इसका मतलब ये है कि रा, राज्य मतलब राज्य सरकार का कोई अपना धर्म नहीं है, यहाँ लोगों का है, ये हो जाएगा। इसके बाद आते हैं जैसे आपातकाल हो गया। आपातकाल भी एक विशेषता ही है, जिसे कहा जाता है तीन तीन तरह के तीन तरह के आपातकाल हैं। तो जैसे कि एक राष्ट्रीय आपातकाल हो गया, एक राष्ट्रीय राष्ट्रपति शासन हो गया, एक वित्तीय आपातकाल हो गया, जो कि अनुच्छेद तीन सौ बावन में है और तीन सौ छप्पन में है और तीन सौ साठ में है। इसके बाद इसके बाद आते हैं त्रिस्तरीय जो है, त्रिस्तरीय जो है, त्रिस्तरीय जो है स्थानीय स्वशासन। इसका मतलब ये है कि तीन तरीके से है, जैसे केंद्र का हो गया, राज्य का हो गया और स्थानीय स्वशासन हो गया। तो इस तरीके से इसको देखेंगे। इसके बाद देखते हैं कि नीति निर्देशक तत्व हो जाएगा। नीति निर्देशक तत्व भी एक विशेषता ही है जो आयरलैंड से लिया गया है और जो है इसकी जो है इसके बाद यहाँ देखते हैं मूल कर्तव्य। मूल कर्तव्य भी जो है इसमें जोड़ा गया है। एक क्वेश्चन मूल कर्तव्य से ये बन जाता है कि जैसे कि ये कहा जाता है कि मूल संविधान में कौन सा भाग जो है नहीं था या खंड जो है कौन सा नहीं था, तो हमारा मूल कर्तव्य हो जाएगा। इसके बाद आते हैं मूल अधिकार में।
मूल अधिकार में आते हैं। तो मूल अधिकार में जैसे आते हैं, मूल अधिकार क्या है, मूल अधिकार या मौलिक अधिकार, ये भाग तीन में इसका उल्लेख है और जो है अनुच्छेद जो है बारह से पैंतीस तक इसका उल्लेख है। प्रारंभ में कह सकते हैं कि सात सात तरीके से हमें अधिकार प्राप्त था, बाद में जो है छः हो गया। इसको हम यहाँ समझ लेते हैं इस तरीके से। और जो है इसके बाद मौलिक कर्तव्य हो गया। इसके बाद डीपीएसपी में थोड़ा और चर्चा कर लेते हैं कि जैसे कि डीपीएसपी मतलब राज्य के नीति निर्देशक तत्व से थोड़ा और समझ लेते हैं। जैसे कि मतलब ये होता है डीपीएसपी का राज्य के नीति निर्देशक तत्व का मतलब ये है सर, केंद्र सरकार का, केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार हो, उसको संविधान द्वारा उन्हें कुछ निर्देश दिए दिए गए हैं कि आप विधि जो, जो बनाते समय या जनता के, के संबंध में कोई कानून बना रहे हैं तो इस उपबंधों को ध्यान में रखते हुए जो डीपीएसपी में लिखा गया है। इस तरीके से दोस्त जो है हम इसको जो है समझने की कोशिश किए, समझाने की कोशिश किए हैं। बाकी आप लोग जो इसको एक बार जो है लिखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे तो आपको जो है समझ में आ जाएगा। तो आशा करते हैं आप सभी मित्र को जो है ये मेरा प्रयास अच्छा लग रहा होगा। यदि आप कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हमें आपके सुझाव का इंतज़ार रहेगा। धन्यवाद।